Good afternoon students. Today we will continue chapter 8 our environment. Next topic is disposal of waste. ठीक है, अब वेस्ट को कैसे डिस्पोज करते हैं, कैसे ख़त्म करते हैं। There are numerous ways to dispose waste like burning, vermicomposting, open dumping and making compost pits and landfills. अलग अलग तरीके हैं जिससे हम जो वेस्ट मटेरियल होता है, जो वेस्ट होता है, जो ख़राब सामान होता है, उसे हम क्या कर सकते हैं, डिस्पोज कर सकते हैं, मतलब उसे ख़त्म कर सकते हैं। कैसे? बर्निंग मेथड है, ठीक है, बर्निंग का तरीका है, वर्मी कंपोस्टिंग है, ओपन डंपिंग है, है ना, कंपोस्ट पिट्स है, लैंडफिल्स है। ये कुछ तरीके हैं जिससे हम वेस्ट को डिस्पोज कर सकते हैं। In cities and towns the government authorities use different methods to dispose waste. Some of them are explain below. अब uh, कुछ सिटीज़ और टाउन्स में गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ जो हैं, जो सरकारी अथॉरिटीज़ हैं, वो अलग अलग मेथड्स का इस्तेमाल करती हैं वेस्ट को डिस्पोज करने में। जो भी कूड़ा कचरा होता है उसको ख़त्म करने के लिए जो गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ है, जो अलग अलग मेथड्स को इस्तेमाल करती है, वो यहाँ पे आपको कुछ एक्सप्लेन किए गए हैं। उन मेथड्स के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। So first method given here is open dumping. पहला मेथड जो है, जो कि गवर्नमेंट अथॉरिटी यूज़ करती है वेस्ट को डिस्पोज करने के लिए, वो है ओपन डंपिंग, मतलब कि खुले में वेस्ट को डंप कर देना, फेंक देना। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इस पिक्चर में। So this method is used in most cities and towns. ये जो मेथड है इसका इस्तेमाल कई शहरों में किया जाता है। Waste are loaded in trucks and are then taken far away from the town or city and dumped in the open. क्या होता है, जितना भी वेस्ट होता है, जितना भी कूड़ा कचरा होता है, वो ट्रक में लोड कर लिया जाता है और उसे जो शहर होता है उससे दूर लेके जाया जाता है और जो ओपन एरिया होता है वहाँ पे उसे डंप कर दिया जाता है, फेंक दिया जाता है। So but this is not an eco friendly way of waste disposal. लेकिन ये इको फ्रेंडली तरीका नहीं है वेस्ट को डिस्पोज करने का। It can pollute the environment. ये हमारे आसपास के वातावरण को क्या करता है, प्रदूषित करता है, है ना। तो ओपन डंपिंग एक मेथड है जो कि सरकार, जो गवर्नमेंट अथॉरिटीज़ है वो यूज़ करती है वेस्ट को डिस्पोज करने में, ठीक है। Next is compost pits. A compost pit can be made at home. Compost pit जो है वो घरों में बनाई जा सकती है, जैसे कि आप देख सकते हैं पिक्चर में, इस तरह से कंपोस्ट पिट जो है वो तैयार की जाती है। It is commonly found in villages, और ज़्यादातर कंपोस्ट पिट जो है वो गांव में पाई जाती है, ठीक है। It is made by digging a pit in the ground, और ये किस तरह से बनाई जाती है, गड्ढा खोदा जाता है, ठीक है, ज़मीन में। All the household waste is put into it, और जितना भी घर का वेस्ट निकलता है, घरेलू वेस्ट जो भी निकलता है उसे इस गड्ढे में डाल दिया जाता है। After some time the waste turns into manure और फिर कुछ समय के बाद ये जो वेस्ट होता है ये मैन्योर में परिवर्तित हो जाता है, जिसे कहा जाता है कंपोस्ट, ठीक है, ऑल्सो नोन एज कंपोस्ट, जिसे हम कहते हैं compost. Farmers use this in their field और फार्मर्स जो हैं इस कंपोस्ट को अपने फील्ड में इस्तेमाल कर, करते हैं, ठीक है, जिसे हम खाद भी कहते हैं, है ना। ये जो वेस्ट होता है ये ज़्यादातर, ये जो कंपोस्ट पिट है ये ज़्यादातर कहाँ पे पाई जाती हैं, गाँव में पाई जाती हैं। ये लोग क्या करते हैं, गड्ढा खोद लेते हैं अपने घरों में ही, मतलब घर के आंगन में या कहीं पे ग्राउंड में गड्ढा खोदते हैं और जितना भी घर का वेस्ट होता है उसे उसमें डालते रहते हैं और कुछ समय के बाद जो वेस्ट होता है वो खाद में परिवर्तित हो जाता है, जिसे हम कंपोस्ट कहते हैं। और जो फार्मर्स होते हैं वो इस कंपोस्ट का इस्तेमाल अपनी फील्ड में करते हैं। So students, I hope you have understood this much. Now we will continue this chapter tomorrow. Thank you.